Namasker Dosto, तो आज के जो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हम बात करेंगे Snapdragon 8 Generation 3 के बारे में, जिसके ऊपर प्रोबेबली ये जो वीडियो पूरे YouTube का सबसे पहला वीडियो होगा। दूसरा Exynos 2400 ये भी प्रोबेबली पूरे YouTube का पहला वीडियो होगा। तीसरा हम बात करेंगे Snapdragon S24 series के बारे में। और ये चीज़ मैं बोल देता हूँ, ये जो Snapdragon 8 Generation 3 इसका जो प्रोटोटाइप मॉडल उसका Geekbench score already सामने आ चुका है। तो इस वीडियो में हम ये सभी चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पे नए हैं और ऐसी टेक रिलेटेड वीडियो डेली देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो पहले तो हम बात करेंगे सबका फेवरेट Snapdragon 8 Generation 3 के बारे में। तो जैसे भी स्क्रीन में देख सकते हैं, ये जो प्रोसेसर लॉन्च होगा 2024 के स्टार्टिंग पे, मतलब इस साल के आखिर में डेफिनेटली लॉन्च नहीं होगा। इस बार का ये जो CPU definitely TSMC की तरफ से आएगा। और जो सबसे मेन चीज, दुनिया का सबसे पहले या फिर हो सकता है कि दुनिया का दूसरा 3 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे आएगा, क्योंकि हमने लास्ट 2 साल देखा है कि सबसे बेस्ट जो नैनोमीटर प्रोसेस वो मीडियाटेक सबसे पहले लॉन्च करता है। तो मतलब इस बार भी सेम शायद Snapdragon 8 Generation 3 दुनिया का दूसरा 3 nm architecture के साथ लॉन्च होगा। अगर हम इसके कोर स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है, इसमें हमें मिलेगा 1+5+2 कोर स्ट्रक्चर। इसका मतलब इस बार हमें परफॉर्मेंस के ऊपर ज्यादा फोकस देखने को मिलेगा और जो आखिर के परफॉर्मेंस सीरीज का कोर वो हमें और भी थोड़ा सा कम मिलेगा। लेकिन फिर भी क्योंकि इस बार हमें 3 नैनोमीटर आर्किटेक्चर मिल रहा है तो इसीलिए ओवरऑल CPU के ऊपर हमें 20% पावर एफिशिएंसी देखने को मिलेगा कंपेयर टू Snapdragon 8 Generation 2, मतलब जो कि मेरे ख्याल से काफी बढ़िया बात है। लेकिन अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसका Geekbench score, तो जैसे भी इस पिक्चर में देख सकते हैं अभी अभी इसका जो प्रोटोटाइप मॉडल मतलब जिसके ऊपर ऑलरेडी काम चल रहा है उसका स्टार्टिंग का Geekbench score आ चुका है और ऑलरेडी इसका जो मल्टी कोर स्कोर वो 6200 से भी ज्यादा है और जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस वो 1900 के आसपास है। तो प्रोबेबली जब प्रोसेसर फाइनली लॉन्च होगा जितना मुझे लग रहा है सिंगल कोर में 2000 से ज्यादा होगा और मल्टी कोर में प्रोबेबली 6500 से ज्यादा होगा। और अगर आपको लग रहा है कि इसके साथ अभी करंटली जो Snapdragon Generation 2 या फिर Apple A16 इसका कितना डिफरेंस है तो आप देख सकते हैं ये जो Snapdragon Generation 2 इसका सिंगल कोर में परफॉर्मेंस है 1500, Apple का सिंगल कोर में परफॉर्मेंस है 1900, मतलब दोनों के बीच में ऑलमोस्ट 400 पॉइंट का डिफरेंस है सिंगल कोर में। लेकिन जो नया वाला Snapdragon Generation 1 ये जो डिफरेंस इसे एक ही जनरेशन के अंदर कॉम्पीट करेगा। और मल्टी कोर के मामले में Snapdragon Generation 2 better है, Apple थोड़ा सा कम है, लेकिन इस बार वो जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस उसमें भी हमें ऑलमोस्ट 1500 का डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो मतलब ये चीज कह सकते हैं एंड्रॉइड वर्ल्ड में ये जो Snapdragon Generation 3 बहुत ही बढ़िया होने वाला है। इसके बाद हम बात करेंगे Exynos 2400 के बारे में। इसके ऊपर सबसे पहले इंफॉर्मेशन मिल रहा है, ये होगा दुनिया का सबसे पहला 10 कोर वाला CPU जो कि मोबाइल के लिए लॉन्च होगा। इसका कोर और उसके अंदर क्या क्या कोर होगा वो भी ऑलरेडी मालूम चल चुका है। जैसे कि स्क्रीन में देख सकते हैं Exynos 2400 ये जो प्रोसेसर ऑलरेडी मास प्रोडक्शन में जा चुका है और इस साल के जून के आसपास जो सैमसंग का जो मोबाइल डेवलपर उन लोगों के हाथ में आ जाएगा। उन लोगों का जिम्मेदारी होगा इसे अच्छे से ऑप्टिमाइज करना जिसे कि गैलेक्सी S24 series में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ये जो प्रोसेसर फरवरी 2024 पे लॉन्च होगा। इस बार का ये जो प्रोसेसर 3 नैनोमीटर पे नहीं लेकिन 4 nm plus architecture पे लॉन्च होगा। और जितना मुझे लग रहा है क्योंकि ये जो प्रोसेसर सैमसंग की तरफ से मिलेगा तो इसीलिए इसका जो आर्किटेक्चर वो भी हमें सैमसंग की तरफ से मिलेगा। अगर इसके कोर स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, इसमें हमें 1+2+3+4 ये वाला स्ट्रक्चर हमें मिलेगा। इसके अंदर जो एक हाई परफॉर्मेंस कोर वो होगा कोर्टेक्स X4, उसके साथ दो हाई फ्रीक्वेंसी वाला कोर्टेक्स A720, तीन लो फ्रीक्वेंसी वाला कोर्टेक्स A720 और उसके साथ चार पावर एफिशिएंसी वाला कोर्टेक्स A520 core हमें मिलेगा। और ग्राफिक्स कार्ड के मामले में कहा जा रहा है कि इसमें हमें बिल्कुल नया AMD RDNA 3 वाला आर्किटेक्चर मिलेगा। तो मतलब हम ये चीज कह सकते हैं कि जैसे Snapdragon 8 Generation 3 बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर होने वाला है, तो स्टार्टिंग में तो ये चीज लग रहा है कि Exynos 2400 at least on paper तो बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर होने वाला है। और इसके बाद हम बात करेंगे गैलेक्सी S24 के बारे में। देखिए गैलेक्सी S24 के बारे में एक्चुअली दो बहुत ही अजीब इंफॉर्मेशन मिल रहा है। पहला, इसमें हमें सैमसंग की तरफ से एक ऐसा प्रोसेसर मिलेगा जो कि एक्सक्लूसिव होगा, प्रोबेबली exynos 2400। और दूसरा कहा जा रहा है कि जिस जिस रीजन में क्वालकॉम का प्रोसेसर मतलब क्वालकॉम का वेरिएंट मिलेगा उसमें हमें क्वालकॉम की तरफ से एक एक्सक्लूसिव प्रोसेसर मिलेगा। मतलब फॉर एग्जांपल ऐसा हो सकता है कि Snapdragon 8 Generation 3 normal brand के लिए होगा, लेकिन उसका एक स्पेशल एडिशन सिर्फ सैमसंग के लिए हमें देखने को मिलेगा। जैसे इस बार भी सेम चीज हुआ है। अगर आप नीचे के चार्ट में देखेंगे तो इस बार का जो सैमसंग उसका जो स्नैपड्रैगन 8 जनरेशन 2 उसका मॉडल नंबर है SM8550AC, लेकिन जो नॉर्मल मतलब दुनिया के हर एक ब्रांड जो स्नैपड्रैगन जनरेशन 2 इस्तेमाल कर रहा है उसका मॉडल नंबर है SM8550AB। AC मतलब ये जो मॉडल ये एक्चुअली सैमसंग का एक्सक्लूसिव वाला मॉडल है और उसके अंदर CPU और GPU को और भी ज्यादा बूस्ट किया जाएगा नॉर्मल वाले किसी भी फ्लैगशिप फोन के मुकाबले। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि गैलेक्सी S24 में हमें क्वालकॉम की तरफ से एक एक्सक्लूसिव प्रोसेसर देखने को मिलेगा। तो अभी तक Snapdragon generation 3, Exynos 2400 ये दोनों के बारे में टोटल यही सारी इंफॉर्मेशन मालूम चला है। तो अभी आप मुझे कमेंट से जरूर बताना। फॉर एग्जाम्पल अगर नेक्स्ट ईयर जब ऐसे फ्लैगशिप स्मार्टफोन लॉन्च होगा, अगर सेम प्राइस में हमें exynos 2400 मतलब 3 कोर वाला CPU ये मिलता है और दूसरे साइड में हमें स्नैपड्रैगन जनरेशन 3 मिलता है, तो सेम प्राइस पॉइंट में अवेलेबल है दोनों प्रोसेसर के बीच में आप कौन सा चूज करना चाहेंगे, इसके बारे में मुझे कमेंट करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलता है अगले वीडियो पे, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.